वीके न्यूज राश्ट्र के नाम ओसकार में अमर राव का स्वागत है वीके न्यूज पे भारत और पाकिस्तान के बीच जब भी कभी आईसेसी टूर्नामेंट में मैच खिला जाता है तो रोमाज चरब पर होता है इस मैच में दोनों ही टीमों के खिलाडियों पर तबाव रहता है आईसेसी टूर्टे विश्कप में भारत टीम पर पाकिस्तान ने पहली बार जीत हासिल करने में काम्याबी पाई इस मैच में युवा तेस गेंबार शाहिन शाह अफरीदी को 31 रंदे कर 3 विकट लेने पर प्लेयर आफ तब मैच चुना गया था अब इन सबके बाद एक ऐसा खुलासा हुआ है जिसके बाद पूरे क्रिकेट पर सवाल उठ सकता है सवाल इसले क्रिकेटर ने एक ऐसा खुलासा कर दिया जिसके बाद लोग सवाल उठा रहे क्या भारत पाकिस्तान का मैच फिक्स था तो कई लोग ये भी कह रहे हैं कि इसको जान बूच कर पूरा प्रोटो कॉल बनाये गया था कि इस तरीके के मैच कराओ तभी यहाँ पर जो राजनीती है वो चरम पर जाएगी मुहिपूर पाकिस्तानी कप्तान शाहिन साफरीदी ने इस बात का खुलासा किया है कि मैच से पहले शाहिन दबाओ में थे भारते खिलाफ टी-20 विशकप मैच से पहले उन्होंने मुझे फोन किया था और अपनी ये बात शेयर की थी शाहिन ने भारत के खिलाफ इस मैच में शुरुवाती ओवर में ही ओपनर रोई शर्मा और केल राहूल का विकेट चटका कर टीम को बैट फूट पर धकेल दिया था अब इस सब के बाद लोग अटकरे लगा रहे हैं कि इस तरीके के वीडियो कॉल अगर खिलाडी कर रहा है वो भी मैदान के बगर बैट के तो कहीं न कहीं पूरे ICC, पूरे BCCI, पूरे भारते क्रिकेट पर सवाल उठता है कई लोग ने विराट कोली को भी आड़े हाथो लिया है, विराट कोली को लोग कह रहे हैं कि जान बुझ का विराट कोली ने इस तरीके का खेल रचा और रवी शास्त्री ने कि यहाँ पर कोच बदला जाए और जो यहाँ पर रोई शर्माया उनको भी टीम से निकाला और आप देख रही हैं देश का पहला 24x7 डिजिटल न्यूस चानल